मीठे बच्चे मुख्य है याद की यात्रा, याद से ही आयू बढ़ेगी, विकर्म विनाश होंगे, याद में रहने वालों की अवस्था बोलचाल बहुत फर्स्ट क्लास होगा. आज का प्रश्न तुम बच्चों को देवताओं से भी जास्ती खुशी होनी चाहिए क्यों? उत्तर क्योंकि तुमको अभी बहुत बड़ी लाटरी मिली है? भगवान तुम्हें पढ़ाते हैं सत्योग में देवता, देवताओं को पढ़ाएंगे यहां मनुश्यक मनुश्यों को पढ़ाते हैं लेकिन तुम आत्माओं को स्वयं पर्मात्मा पढ़ा रहे हैं तुम अभी स्वदर्शन चक्रधारी बन रहे हो तुम्हारे में सारी नौलेज है देवताओं में यह नौलेज भी नहीं आज का गीत जाग सजनिया जाग ओम शांती नए युग में होते हैं देवी देवताएं है वह भी मनुष्य परंतु उन्हों के गुन देवताओं जैसे होते हैं वह है वैश्नव डबल अहिंसक अभी मनुष्य डबल हिंसक हैं मारा मारी भी करते, काम कटारी भी चलाते इसको कहा जाता है मृत्य लोग जिसमें विकारी मनुष्य रहते हैं उसको कहा जाता है देव लोग जिसमें देवी देवता रहते हैं वह डबल अहिंसक थे उन्हों का भी राज्य था कल्प की आयू लाखों वर्ष की होती तो कोई बात का ख्याल भी नहीं आता आजकल कल्प की आयू कम करते जाते हैं कोई साथ हजार वर्ष कहते, कोई दस हजार कहते यह भी बच्चे जानते हैं कि बाप है उचेते उचा भगवान और हम उनके बच्चे रहते हैं शान्तिधाम में हम पंडे हैं रास्ता बताने वाले इस यात्रा का कोई वर्णन है नहीं भल जीता में अक्षर है मनमनाभव परंतु उनका अर्थ क्या है? अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो यह किसकी बुद्धी में नहीं आता जब बाप आकर समझाए तब किसकी बुद्धी में आये इस समय तुम मनुष्य से देवता बनते हो मनुष्य यहां हैं, देवता सक्युग में होते हैं बरोबर तुम अभी मनुष्य से देवता बनते हो तुम्हारी यह इश्वरिय मिशन है निराकार परमात्मा को कोई मनुष्य तो समझ न सके निराकार को हाथ पाव कहां से आया श्रीकृष्ण को हाथ पाव सब कुछ है भक्ती मार्ग के कितने शास्त्र बनाए हैं अब तुम बच्चों के पास चित्र आदी तो बहुत है चित्र से याद आती है कि इस चित्र पर यह समझाएं और भी बहुत चित्र बनते जाएंगे एकदम उपर आत्माओं का भी दिखाना है आत्माएं ही आत्माएं दिखाई देंगी फिर सुक्ष मवतन उनके नीचे मनुष्य लोक भी बनाएंगे मनुष्य कैसे पिछाडी में आकर फिर उपर चड़ते हैं यह दिखाएंगे दिन प्रति दिन नई इन्वेंशन निकलती जाएगी अब जितने चित्र हैं उतनी सर्विस भी करनी है फिर ऐसे ऐसे चित्र बनेंगे जिससे मनुष्य जल्दी समझ जाएंगे जाड बहुत जल्दी बढ़ता जाएगा कल पहले जिसने जो पद पाया होगा जो रिजल्ट निकली होगी वही निकलेगी ऐसे नहीं कि पिछाडी में आने वाले माला के दाने नहीं बन सकते हैं वह भी बनेंगे नौधा भक्ती वाले रात दिन भक्ती में लगे रहते हैं तब उन्हों को साक्षातकार होता है यहां भी ऐसे निकलेंगे रात दिन मेहंत कर पतित से पावन बनेंगे चास सब को है ऐसे नहीं पिछाडी में कोई रह जाए ड्रामा ही ऐसा बना हुआ है जो कोई रह नहीं सकता सब तरफ पैगाम देना है शास्त्रों में है एक रह गया तो उल्हना दिया यह चित्र अखबार आदी में भी पढ़ेंगे तुमको भी निमंतरन मिलते रहेंगे सबको मालूम पड़ेगा कि बाप आया हुआ है जब पूरा निश्चय होगा तब दोडेंगे नामाचार निकलता ही रहेगा नव्यूग सत्यूग को ही कहा जाता है नव्यूग अखबार भी निकलती है कहते हैं निव देहली परन्तु निव देहली में यह पुराना किला किचड़ा आदी हो न सके अभी तो हर चीज टेढ़ी बाकी हो गई है सत्यूग में सब तत्व भी आरडर में रहते है यहां तो पांच तत्व भी तमोप्रधान है वहाँ सब सतो प्रधान होते हैं, तो हर एक तत्व से सुख मिलता है दोखह का नाम भी नहीं उसका नाम है स्वर्ग यह सब बातें अब तुम समझते हो कि बरोबर अभी हम तमो प्रधान बन गए हैं सतो प्रधान बनने के लिए पुरुशार्थ कर मन्जिल पर चड़ रहे हैं और सब अंधियारे में हैं हम रोश्नी में हैं हम उपर जा रहे हैं और सब नीचे गिर रहे हैं यह सब विचार सागर मन्थन तुम बच्चों को करना है शिवबाबा है सिखलाने वाला वह तो मन्थन नहीं करेंगे बरहमा को मन्थन करना होता है तुम सब विचार सागर मन्थन कर समझाते हो कोई का तो मन्थन बिलकुल नहीं चलता पुरानी दुनिया ही याद पड़ती है बाबा कहते हैं पुरानी दुनिया को एक दम भूल जाओ परंतु बाबा जानते हैं, नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार राजधानी स्थापन हो रही है बाब कहते हैं मैं आकर राजधानी स्थापन कर बाकी सबको वापस ले जाता हूं वह लोग तो सिर्फ अपना अपना धर्म स्थापन करते हैं उनके पिछाडी उनके धर्म के आते रहते हैं उनकी क्या महिमा करेंगे महिमा तो तुम्हारी है आदि सनातन देवी देवता धर्म को ही हीरो हीरोईन कहा जाता है हीरे जैसा जन्म और कौडी जैसा जन्म तुम्हारे लिए गाया हुआ है फिर तुम एकदम चोटी से गिरकर एकदम नीचे आकर पढ़ते हो तो इस समय तुम बच्चों को देवताओं से भी ज्यादा खुशी होनी चाहिए क्योंकि तुमको लौटरी मिली है तुम्हें अब भगवान पढ़ाते हैं वहां तो देवता, देवताओं को पढ़ाएंगे यहां मनुश्य मनुश्यों को पढ़ाते हैं और तुम आत्माओं को परमपिता परमात्मा पढ़ाते हैं फिरक हो गया न तुम ब्राह्मनों ने राम राज्य और रावन राज्य को भी समझा है अब तुम जितना श्रीमत पर चलेंगे उतना उच्पद पाएंगे अज्यान काल में जो करते हैं वह उल्टा ही होता है छोटे पन में सगीर बुद्धी होती है फिर बालिक बुद्धी होती है सोलह से सत्रह वर्ष के बाद सगाई होती है आजकल तो गंद बहुत है गोदवाले बच्चे की भी सगाई करा लेते हैं फिर लेना देना शुरू कर लेते हैं वहाँ शादिया कितनी रायल होती है तुमने सब साक्षातकार किया है जितना आगे बढ़ते जाएंगे तो तुम सब साक्षातकार करेंगे अच्चे फर्स्ट क्लास योगी बच्चों की आयू बढ़ती जाएगी बाप कहते हैं योग से अपनी आयू बढ़ा बच्चे समझते हैं योग में हम धीले हैं याद में रहने लिए माथा मारते हैं परंतु रह नहीं सकते घड़ी-घडी भूल जाते हैं वास्तव में यहां वालों का चाट बहुत अच्छा होना चाहिए बाहर तो गोर्खधंधे में रहते हैं बाप को याद करते करते यहां ही तुमको सतोप्रधान बनना है कम से कम भोजन बनाते, काम करते आठ घंटा मुझे याद करो तब करमातीत अवस्था अंत में होगी कोई कहे मैं छे से आठ घंटा योग में रहता हूँ तो बाबा मानेगा नहीं बहुतों को लज्जा आती है, चाट नहीं लिखते हैं आधा घंटा भी याद में नहीं रह सकते मुली सुनना कोई याद नहीं है, यह तो धन कमाते हूँ याद में तो सुनना बंध हो जाता है कई बच्चे लिख देते हैं, याद में मुली सुनी, परन्तु यह याद थोड़े ही है बाबा खुद कहते हैं, मैं घड़ी-घड़ी भूल जाता हूँ याद में भोजन करने बैठता हूँ, बाबा आप तो अभोगता हो, यह कैसे कहूं बाबा आप भी खाते हो, हम भी खाते हैं कोई-कोई बात में कहेंगे कि बाबा भी साथ है मुख्य है याद की यात्रा मुरली की सब्जेक्ट बिलकुल अलग है याद से पवित्र बनते हैं आयू बढ़ती है बाकी ऐसे नहीं कि मुरली सुनी तो बाबा इसमें थाना मुरली सुनने से विकर्म विनाश नहीं होंगे मेहंत है बाबा जानते हैं, बहुत बच्चे बिलकुल याद नहीं कर सकते हैं याद में रहने वाले की अवस्था, बोल चाल बिलकुल अलग रहेगा याद से ही सतोप्रधान बनेंगे परंतु माया ऐसी है जो एकदम बुद्धु बना देती है बहुतों की बीमारी उथल पड़ती है मौ जो नहीं था वह उथल पड़ता है फंस मरते हैं बड़ी महंत का काम है मुरली सुनना यह सब्जेक्ट अलग है यह है धन कमाने की बात इसमें आयू नहीं बढ़ेगी पावन नहीं बनेंगे विकर्म विनाश नहीं होंगे मुरली तो बहुत सुनते हैं खिर विकार में गिरते रहते हैं सच नहीं बताते बाप कहते हैं पवित्र नहीं रह सकते तो यहां क्यों आते हो? कहते हैं बाबा मैं अजामिल हूँ. यहां आऊंगा तब तो पावन बनूँगा. यहां आने से कुछ सुधार होगा, नहीं तो कहा जाएं. रास्ता तो यही है. ऐसे ऐसे भी आते हैं. कोई न कोई समय तीर लग जाएगा. बाबा यहां के लिए भी कहते हैं, यहां कोई अपवित्र को नहीं आना चाहिए. यह तो इंद्र सभा है. अभी तक तो आजाते हैं. एक दिन यह भी आर्डिनेंस निकलेगा, जब पक्की गैरंटी करे तब एलाव करें. तो समझेंगे यह तो ऐसी संस्था है, कोई अपवित्र अंदर जा नहीं सकता. तुम बच्चे समझते हो यह किसकी सभा है. हम भगवान, ईश्वर, सोमनात, बबुलनात के पास बैठे हैं. वही पावन बनाने वाला है. अभी आखरीन में बहुत आ जाएंगे, तो फिर कोई हंगामा आदी कर न सके. इस धर्म के जो होंगे वह निकल आएंगे. आर्य समाजी भी हैं हिंदू. सिर्फ मठ पंथ अलग कर दिया है. देवताएं होते हैं सत्युग में. यहां सब हिंदू हैं. वास्तव में हिंदू धर्म है नहीं, यह हिंदूस्तान तो देश का नाम है. तुम बच्चों को उठते बैठते, चलते स्वदर्शन चक्रधारी बनना है. स्टूडेंट को पढ़ाई की याद रहनी चाहिए न. सारा चक्र बुद्धी में है. देवताओं और तुम्हारे में थोड़ा फ्कर रहा है. पक्के स्वदर्शन चक्रधारी बन जाएंगे, तो फिर विश्नु के कुलके बन जाएंगे. तुम समझते हो हम यह बन रहे हैं. वह देवताएं फाइनल हैं. तुम फाइनल तब होंगे जब कर्मातीत अवस्था हो. शिवबाबा तुमको स्वदर्शन चक्रधारी बनाते हैं. उनमें नौलेज है न? वह हैं तुमको बनाते हैं. तुम हो बनने वाले. ब्राहमन बन फिर देवता बनेंगे. अब यह अलंकार तुमको कैसे दें? अब तुम पुरुशार्थी हो. फिर तुम विश्णों के कुल के बनते हो. सत्युग वैश्णव कुल है न? तो ऐसा बनना है. तुमको तो मिठा बनना है. ऐसा वैसा अक्षर बोलने से न बोलना अच्छा है. एक द्रिश्टान्थ है, दो लड़ते थे. सन्यासी ने कहा मुख में महलरा डाल लो. कभी निकालना नहीं. रेस्पांड मिल न सके. पांच विकारों को जीतना कोई मासी का घर नहीं है. कोई तो अपना अनुभव भी बताते हैं. हमारे में बहुत क्रोध था. अब बहुत कम हो गया है. बहुत मीठा बनना है. कल तुम इन देवताओं के गुन गाते थे. आज तुम समझते हो हम यह बन रहे हैं. नंबरवार ही बनेंगे. जो सर्विस करेंगे उनका नाम जुरूर बाबा भी लेंगे. रास्ता बताना चाहिए. हम भी पहले कुछ नहीं जानते थे. अब कितनी नॉलेज मिली है? जो अच्छी रीती धारण नहीं करते तो उनकी रिपोर्ट आती है. बाबा इनमें तो बहुत क्रोध है. बाबा जानते हैं यह रुहानी सर्विस नहीं कर सकते तो फिर स्थूल सर्विस. बाबा की याद में रहकर सर्विस करें तो अहो भाग्य. एक दो को याद दिलाते रहो. याद से बहुत बल मिलेगा. याद करने वाले को फिर चाट रखना है. चाट से मालूम पढ़ जाता है. हर एक को बाबा सावधान करते रहते हैं. विश्व में शानती बहुत मांगते हैं. जरूर कभी विश्व में शानती थी. सत्यूग में अशानती की कोई बात भी नहीं. स्वीट बाप स्वीट बच्चे सारे विश्व को स्वीट बनाते हैं. अब स्वीट कहा है? मौत ही मौत लगा पड़ा है. यह खेल अनेक बार होता है और होता ही रहता है. इंड हो नहीं सकती. चक्र फिरता रहता है. अच्छा. मीठे मीठे सिकील धे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का यादप्यार और गुड मार्निंग. रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते. धारना के लिए मुख्यसार. पहला प्वाइंट. विकर्म विनाश करने वा आयू को बढ़ाने के लिए याद की यात्रा में ज़रूर रहना है. याद से ही पावन बनेंगे, इसलिए कम से कम आठ घंटा याद का चार्ट बनाना है. दूसरा प्वाइंट. देवताओं समान मीठा बनना है. ऐसा वैसा कोई शब्द बोलने के बजाएं न बोलना अच्छा है. रुहानी वास्थूल सर्विस करते बाप की याद रहे तो अहो भाग्य. आज का वर्दान. सेवा में रहते करमातीत स्थिती का अनुभव करने वाले तपस्वी मूर्थ भव. समय कम है और सेवा अभी भी बहुत है. सेवा में ही माया के आने की मार्जिन रहती है. सेवा में ही स्वभाव, संबंध का विस्तार होता है, स्वार्थ भी समाया होता है. उसमें थोड़ा सा बैलेंस कम हुआ तो माया नयान्या रूप धारन कर आएगी इसलिए सेवा और स्वस्थिती के बैलेंस का अभ्यास करो मालिक हो करमंद्रियों रूपी कर्मचारियों से सेवा लो मन में बस एक बाबा दूसरा न कोई यह स्मृती इमर्ज हो तब कहेंगे करमातीत स्थिती के अनुढवी तपस्वी मूर्ध आज का स्लोगन कारण रूपी निगेटिव को समाधान रूपी पॉजितिव बनाओ